आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, the question given here is use of language dash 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 indulged in reacts. पूरा सेंटेंस वो ऐसा है, केयरलेस यूज ऑफ, उस सेंटेंस को हम यहाँ पे लिख लेते हैं, use of language dash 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 indulged reacts reacts और आगे सेंटेंस है वो हम फिलहाल यहाँ पे नहीं लिखते हैं। अब यहाँ पे जो है चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन चारों में से हमको किसी एक को चूज करना है। तो ये जो शब्द है वो इंडल्ज्ड है, ये पास्ट पार्टिसिपल है। यहाँ पे एक्चुअली वो एडजेक्टिव के तौर पे इस्तेमाल हुआ है। तो देखते हैं इन चारों में से कौन सा शब्द इसमें फिट होता है। सबसे पहले हमको क्वेश्चन समझना होगा। क्वेश्चन अगर पैराग्राफ को हम पढ़ते हैं तो हमको समझ में आता है कि राइटर कहना चाहता है कि अगर हम लैंग्वेज को केयरलेसली या केयरलेस यूज करेंगे, लैंग्वेज को अगर केयरलेसली यूज करेंगे तो उसका माइंड पर इफेक्ट खराब, खराब होता है और उससे हमारा माइंड illogical होता है। मतलब तो वो क्या कहना चाहता है वो, अगर हम ये केयरलेस लैंग्वेज यूज करेंगे तो ठीक है, तो हमको ऐसा शब्द चाहिए यहाँ पे लिखने के लिए जिसके मीनिंग अगर होता है। तो आइए इन चारों में से ऐसा कौन सा शब्द है जिसकी मीनिंग अगर होते हैं और यहाँ पे फिट हो सकता है। सबसे पहला शब्द देखते हैं हम, दैट्स ऑफ। ऑफ के मीनिंग होते हैं का। For example classroom of boys, of boys लड़कों का क्लासरूम, क्लासरूम ऑफ गर्ल्स लड़कियों का क्लासरूम, तो ये का होते हैं इसके मीनिंग, ठीक है। उसके बाद में दूसरा शब्द है वो है देन। देन यानी तब, हाँ देन की मीनिंग तब होती है और वो यहाँ पे फिट नहीं होता है। अगर हम देन लगाते हैं use of language then indulged, तो उसके कोई मीनिंग नहीं निकलते हैं, इसलिए हम देन यहाँ पे चूज नहीं कर सकते because it is not the correct answer. उसके बाद में हम नेक्स्ट जाते हैं फोर्थ की तरफ, उसके मीनिंग होते एट, एट के मीनिंग होते हैं पर। अब use of language at at indulged, ऐसा तो नहीं बोल सकते हम एट इंडल्ज, क्योंकि इंडल्ज के मीनिंग होते हैं लिप्त, लिप्त पर केयरलेस लैंग्वेज का केयरलेस यूज ऑफ लैंग्वेज, लिप्त पर केयरलेस यूज ऑफ लैंग्वेज, ऐसा वो सेंटेंस बनेगा तो वो कोई मीनिंगफुल सेंटेंसेस नहीं होता है, ठीक है। तो देखिए एक सेंटेंस में आपको आंसर के फाइनल आंसर देने से पहले एक सेंटेंस मैं आपके सामने लिखता हूँ। देखिए, hard work, hard work if done in time, if done in time is useful. हाँ, इसके मीनिंग होता है कि अगर हार्ड वर्क, हार्ड वर्क समय पर किया जाए, इफ डन इन टाइम, समय पर किया जाए, तो ये जो डन है ये इंडल्ज के जगह पे ले लेते हैं हम, दैट्स पार्टिसिपल एंड यूज्ड एज एन एडजेक्टिव। तो यहाँ पे जो शब्द फिट होता है वो इफ फिट होता है, इफ। तो इफ, इफ यहाँ पे लगा देने से मीनिंग सेंटेंस, जो सेंटेंस है वो मीनिंगफुल बन जाएगा। तो हमारा जो ऑप्शन है जो हमको चूज करना है that is third option, if. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।